नमस्कार, Public Asia News में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के बिजनौर में एक बड़ा सड़क हादसा हो गया, जहां पर कार रेलिंग तोड़कर एक सरकारी गाड़ी नहर में गिरी। इस हादसे में तहसीलदार समेत तीन लोगों की मौत हो गई। उत्तर प्रदेश के बिजनौर में ये बड़ा सड़क हादसा हुआ है। तहसीलदार की कार नहर में गिर गई और हादसे में तहसीलदार समेत तीन लोगों की मौत हो गई। तीनों के शव निकाल लिए गए हैं। बिजनौर के नजीबाबाद के सरवनपुर नहर में देर रात रुड़की की तहसीलदार की सरकारी गाड़ी गिर गई। तहसीलदार सुनैना राणा अपने अर्दली ओमपाल और ड्राइवर सुंदर सिंह के साथ नैनीताल से रुड़की वापस हो रही थी। नजीबाबाद से चार किलोमीटर पहले नहर पुलिया की रेलिंग को तोड़कर कार नहर में गिर गई। घटना के बाद प्रशासन में हड़कंप मच गया है। जिलाधिकारी रमाकांत पांडे, एसपी डार धर्मवीर सिंह, एसडीएम ब्रजेश कुमार सिंह, सीओ प्रवीण कुमार सिंह घटनास्थल पर पहुंचे हुए हैं। काफी तलाश के बाद तीनों शवों को निकाल लिया गया है। वहीं क्रेन द्वारा कार को नहर से बाहर निकाला गया। मौके पर पहुंची पुलिस ने फिलहाल जांच शुरू कर दी है। ताजा और रोचक खबरों के लिए यूं ही जुड़े रहे हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को जरूर।